नमस्कार, SITYOG NEWS देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ प्रिया। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, मुख्यमंत्री nitishkumar की पार्टी में बड़ी टूट की आसार हो सकती है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री nitishkumar के सबसे करीबी कहे जाने वाले नेता और बिहार सरकार में मंत्री विजेंद्र यादव अब ऐलान कर चुके हैं कि वो jdu में नहीं है। आपको बता दें कि आज jdu की तरफ से एक अहम बैठक बुलाई गई थी और जनता दल यूनाइटेड के पार्टी दफ्तर में तमाम करके एक एक मंत्री, विधायक, कार्यकर्ता वहां पहुंच रहे थे। इसी बीच बिहार सरकार के मंत्री और jdu के वरिष्ठ नेता विजेंद्र यादव भी पहुंचे, लेकिन वहां पहुंचते ही उन्होंने यह ऐलान कर दिया कि वो जनता दल यूनाइटेड में नहीं है, jdu के पार्ट नहीं है। तो फिर आखिर उन्हें इस मीटिंग में क्यों बुलाया गया है? पूरी तस्वीर देखिए पहले आपकी, किस तरीके से विजेंद्र यादव ये कह रहे हैं कि वो jdu में नहीं है और आखिर उन्हें इस मीटिंग में क्यों बुलाया गया है।
और आपने कहा है कि जनता
अफवाह है, मजाक में कह दिए कुछ।
अच्छा, मजाक में सर।
हाँ।
आप नाराज नहीं थे?
जन, जनता दल में नहीं है तो मीटिंग में आए कैसे? मजाक में आपके,
मैं क्यों उठा रहे हैं? आपका फोटो पोस्टर में नहीं था, इस बात से आप नाराज नहीं था, इस बात से नाराज है।
नहीं।
चोट लगा?
कोई नाराजगी नहीं है, झूठ बात है।
आपको बता दें कि आज jdu की तरफ से आगामी चुनाव को लेकर के बड़ी बैठक की जा रही है, जिसमें तमाम नेता और कार्यकर्ता, मंत्री, विधायक तमाम लोग jdu के पहुंचे हुए थे, जिसमें ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव भी पहुंचे हुए थे। लेकिन विजेंद्र यादव का पारा तब चढ़ गया जब इस बैठक को लेकर के jdu दफ्तर के बाहर और आसपास तमाम जगह जो पोस्टर्स लगे थे, उस पोस्टर्स में कहीं भी विजेंद्र यादव की तस्वीर नहीं थी और इस चीज को लेकर के वो भड़क उठे और उन्होंने कहा कि आखिर जब वो जनता दल यूनाइटेड के पार्ट नहीं है तो उन्हें इस मीटिंग में क्यों बुलाया गया है। बता दें आपको कि विधानसभा चुनाव को लेकर के आज jdu बड़ी बैठक करने वाली है और राष्ट्रीय कार्यकारिणी अध्यक्ष संजय झा, प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा अध्यक्षता करेंगे इस बैठक की। बैठक को अहम माना जा रहा है क्योंकि आज आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर jdu कई रणनीति बनाने वाली है और इसके बाद पार्टी संगठन के तमाम लोग मंथन करके फीडबैक लेकर के उम्मीदवारों के नामों पर चर्चा भी करेंगे। फिर मीटिंग खत्म होने के बाद आज jdu की तरफ से कहा जा रहा है कि बड़ी खबर दी जा सकती है, बड़ा ऐलान किया जा सकता है। लेकिन इस ऐलान से पहले ही jdu में बवाल मच गया जब jdu के ही वरिष्ठ नेता और बिहार सरकार के मंत्री विजेंद्र यादव ने ये कह दिया कि वो jdu के पार्ट नहीं है। देखना यह होगा कि नाराज नेता को आखिर jdu कैसे मनाती है।